नमस्कार, आज हम आपको मेट्रो टेंड के बारे में बताएंगे यह जो मेट्रो है, यह मेट्रो पॉलिटन का शाड फार्म है, दिखे शुरू मेट्रो लिखा है ना इसके जो मेट्रो ट्रें है, वो मेट्रो पॉलिटन सिटी के लिए ही डिजाइन होती है, यो कि सिटी के अंदर जब ट्रें चलती है, उसमें बहुत सारे इस्टेशन होते हैं, हर थोड़ी थोड़ी दूर पर ट्रें को रुखना पड़ता है लेकिन जो मेल लाइन ट्रें है, मेल लाइन ट्रें का मतलब है लंबी दूरिवाली, एक शहर से दूसरे शहर को जाने के लिए, तो मेल लाइन ट्रें लाँग डिस्टेंस चलने के लिए डिजाइन करते हैं, तोनों की रिक्वाइर्मेंट अलग अलग है वोर्ड का फस्ट मेट्र सिस्टम 1863 में ओपन हुआ था लंदन अंडर ग्राउंड यहां पर हमने में ट्रेन और मेट्रो ट्रेन में अंचर दिखाया है में ट्रेन का मतलब जो दूर दूर ट्रेन जाती है उसको बोलते हैं में ट्रेन तो में ट्रेन में एक इंजन होता है और पीछे बहुत सारी कोच होती है इसमें पैसेंजर बैठते है और इंजन में मोटर होती है, ड्राइबर होता है, कन्वर्टर इन्वर्टर होता है, यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे मेट्रो में सेट होता है कोच का, तीन कोच का या चार कोच का, पैसिंजर तीनों में बैठते हैं, आपने देखा होगा, आप मेट्रो से चले होंगे तो और यहाँ पे driver खाली आगे होता है यहाँ पे driver का kevin इधर भी होता है और इधर भी होता है दोनों side में और यहाँ पे जो motor है engine में लगी होती है train को चलाने के लिए यहाँ पे motor कई जिगे होती है तो जो engine के parts है converter, inverter या driver kevin या motor और यहाँ पे पीछे फैसेंजर, यह सब डिस्ट्रिब्यूट होते हैं, अगर मा दीजे बड़ी मेट्रो कार चाहिए, तो ऐसा ही दो जोड़ देते हैं, जैसे अगर यह 3 का सेट है, तो 3 और 3 जोड़ के 6 कार का सेट बन जाएगा, इसी पे अगर 4 कार का सेट है, तो 4 चार ज यह जो हमने एक सेट बताया है कि उसमें 3 या 4 कार्स होती हैं, वो टिपकली काल्ड, DMC, MC, TC, DMC मतलब driving motor car, MC मतलब motor car, TC मतलब trailer car, यह टिपकल हैं, और भी नाम होते हैं इसके, यहाँ पर हमने 3 कार के सेट वाली metro का arrangement दिखाया है, इसमें देखिए, दोनों किनारोबे DMC लगे हैं, बीच में TC टाइप की कार लगी है, या D का मतलब driver, तो DMC में driver का cabin होता है, तो driver का cabin यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा, कि दोनों DMC हैं, वो इसलिए, जैसे train इधर से आई थी अभी, तो यहाँ पर driver रहता है, लेकिन जब train वापिस होती है, तो driver यहाँ आ जाता है, तो driver के इस cabin से, या इस cabin से, दोनों cabin से, यह train control हो सकती है, अभी हमने तीन कार वाली metro दिखाई थी आपको, metro का arrangement, यह 6 कार वाली metro का arrangement है, इसमें देखिए 6 कार एक, दो, तीन, चार, पान, छे, दोनों किनारों पर DMC लगा है, इधर भी DMC टाइप कार है, इधर भी DMC टाइप कार है, क्योंकि driver का, जो cabin होता है, दोनों side में होता है, इसमें, और दो MC लगे हैं, कोच, और दो TC लगे हैं, इसमें क्या होता, जो motor है, distribute होती है, कई जिगे होती है, इससे train का acceleration अच्छा होता है, नार्वल ट्रेल में ऐसा नहीं होता, नार्वल ट्रेल में motor और driver खाली एक जिगे होता है, बाकी सारे जिगे पैसेंजर होती हैं, दिकलिस में 6 कार वाली मेट्रों में, पैसेंजर सारे 6 कारों में बैठते हैं, यहाँ जो यह आप देख रहे हैं, यह metro में जो कार होती हैं, उनके arrangement के लिखने का एक technical तरीका है, यह technical तर्म है, अभी हमने आपको तीन कार वाली मेट्रों दिखाई थी, उसमें दोनों साइड में DMC थी, और बीच में TC टाइपी कार थी, तीन थी ना, तो DMC, TC, DMC ऐसा लिखने का तरीका है, सप्लायर कहता है कि हम ऐसा arrangement देंगे आपको, इस इपका छे कार वाली जो मेट्रों का arrangement हमने दिखाया था, उसमें किनारे DMC टाइप की कार थी, दो MC थी, और दो TC थी, बिल्कुल वह यह arrangement है, लेकिन ऐसे दिखाने की बजाए, ऐसे लिखते हैं कि हमारी मेट्रों का arrangement है, शिक्स कार और उसका arrangement होगा DMC, TC, MC, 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 TC, DMC, इस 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 पकार, चार का arrangement हो सकता है, DTM, MDT, ऐसे कई arrangement होते हैं, यहां पर हमने, ट्रेन की पावर सप्लाई requirement के बारे में बताया है, जो मेन लाइन ट्रेन हैं, वो 25 के भी AC से चलती हैं, लेकिन जो मेट्रों हैं, वो कई तरह से डेजाइन होती हैं, कुछ मेट्रों 25 के भी AC से चलती हैं, कुछ मेट्रों DC सप्लाई से चलती हैं, जब DC input होता है, तो आजिक तर 750 बोल्ड होता है, आजिक तर यही होता है, कहीं कहीं 1500 बोल्ड भी है, AC से चलाने में क्या प्राबलम है मेट्रों में, कि मेट्रों जब जमीन के अंदर से जाती हैं, तो 25 के भी की सप्लाई ले जाना वहां मुश्किल हो जाता है, जगा नहीं होती, तो आज कल DC ज़्यादा पापलर हो रहा है, जो मेट्रों हैं, उनका कंट्रोल सिस्टम IGBT बेस्ट VVVF कंट्रोल होता है, वेरियेबिल वोल्टेज, वेरियेबिल फ्रिक्वेंसी, मतलब वोल्टेज और फ्रिक्वेंसी दोनों कंट्रोल करते हैं, मोटर की स्पीट को कंट्रोल करने के लिए, और इसमें 3-phase induction motor होती है supply input DC हो या AC हो दोनों case में 3-phase induction motor AC type होती है देखे यहां पर हमने एक फार्मूला दिखाया है आप जानते होंगे force equal to mass into acceleration या acceleration यह होता है force divided by mass अब acceleration क्या होता है speed change होने को acceleration कहते है तो जो metro train है उनको थोड़ी थोड़ी देर के बाद एकदम से चलना पड़ता है फिर एकदम से रुकना पड़ता है फिर चलना पड़ता है तो वो high acceleration के लिए design होती है जिससे जल्दी से चल जाए और जल्दी से रुक जाए तो जब एक e-value जादा होगी तो f तो जादा करना ही पड़ेगा मगर m भी कम करना पड़ेगा m क्या है mass आप जी train तो जो metro train की कोचिज है वो कोशिश करते हैं कि उसका mass कम हो उसको light weight भी बोलते हैं टेक्निकल डर्म में लेकिन जो main train लोको है उसमें हर दो मिनट में रुकना चलना नहीं पड़ता वो काफी दूर तक चलती रहती है इसलिए वो high speed के लिए design होती है तो इसमें और इसमें control system में और motor में अंतर होता है यहां पर हमने जो track होती है ना train दो पट्री पर चलती है तो उन दोनों पट्री के बीच में कुछ दूरी होती है उसको gauge से नापते हैं आपने सुना होगा इंडिया में broad gauge है, meter gauge है narrow gauge है तो इंडिया में जो main train चलती है, वो आधिता broad gauge में चलती है उनके पट्री के बीच की दूरी होती है 1676 mm और खाली broad, meter और narrow नहीं होता बहुत सारे gauge होती है उनमें एक होता standard gauge standard gauge में दूरी होती है 1435 mm तो आजकल जो metro चलती हैं वो कई जिगे standard gauge यूज करते हैं एकली वर्ड में standard gauge बहुत ज़्यादा popular है और जो metro train होती हैं, उनकी track अलग होती है, मतलब पट्री अलग होती है वो आपनी पट्री किसी और से share नहीं करते हैं आपने देखा होगा, आप main train से जाएए कहीं दूर तो रास्ते में train को किसी गाउं पर, station पर खड़ा कर देते हैं वो कहते हैं, खड़े रो, राजधानी आएगी पहले वो जाएगी, फिर हम जाएगे लेकिन metro train में ऐसा नहीं होता क्योंकि वो अपने track किसी दूसरी train को share नहीं करती है उसी type-y train चलती है, बस सारी metro train ही चलेंगी उन फटरी पर अब आज यहीं समाप्त करते हैं झालती है